विराम चिन बच्चों, क्या आप इस वाक्य का अर्थ समझें? यहां रोकने की बात हो रही है या जाने की? यह इस परश नहीं हो रहा है क्योंकि यह पता नहीं चल पा रहा है कि बोलते समय वक्ता रोको शब्द के बाद हल्का सा रुकता है या रोको मत के बाद यदि वक्ता रोको शब्द के बाद हलका सा रुकता है तो इस वाक्य का अर्थ होगा उसे रोको जाने मत दो परन्तु यदि वक्ता मत के बाद हलका सा रुकता है तो वाक्य का अर्थ होगा उसे जाने दो रोको मत लिखित भाषा में इन चिन्नों को ही विरामचिन गहते हैं मोगिक भाषा की विभिन विशेष्टाओं को लिखित भाषा में व्यक्त करने के लिए बनाए गए लिखित चिन्नों को विरामचिन कहा जाता है विरामचिनों के प्रकार पून विरामचिन बोलते समय जहां कोई बात पूरी हो जाए या वाक्य समाथ हो जाए वहां पर लिखित भाशा में पून विरामचिन लगाया जाता है जैसे मेरा नाम कमल है, नेहा सो रही है, अल्प विरामचिन बोलते समय वाक्यों के बीच में जहां थोड़ी देर के लिए रुका जाता है उसे लिखित भाशा में अल्प विराम चिन से व्यक्त किया जाता है जैसे सोनू, मोनू और नोनू पार्ग में खेल रहे हैं समीर बजार से पकोडे, समोसे, बर्गर और लस्ती लाया प्रशन वाचक चिन, बोलते समय जब वक्ता किसी वाक्य के माध्यम से कोई प्रशन पूछता है तब लिखित भाशा में उस वाक्य के अंत में प्रशन वाचक चिन लगाया जाता है जैसे तुम किस विद्याले में पढ़ती हो, तुम कहां रहते हो विसमे आदी बोधक्चिन, जब वक्ता, बोलते समय हर्श, खुशी, दुख, आश्चर्य, घ्रिना, आदी भावों को प्रकट करता है तबलिकित भाशा में इन भावों को व्यक्त करने वाले आ, हाए, उफ, वा, छी, आदी, विसमे सूचक, शब्दों के साथ विसमे आदी बोधक्चिन का प्रयोग किया जाता है जैसे, आ, यह मिठाई बहुत स्वादिष्ट है, वा, कितना सुन्दद रिश्य है हमने सीखा मोखिक भाशा की विशेशताओं को विरामचिन्नों द्वारा लिकित भाशा में व्यक्त किया जाता है प्रमुक विरामचिन्न है, पून विरामचिन, अल्प विरामचिन, रशन वाचक चिन्न